Hello friends, welcome back to Hindi mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। जितने भी स्टूडेंट्स हैं उत्तराखंड यूनिवर्सिटी के, हमसे जुड़ जाइए। चलिए आपके लिए नया कंटेंट आ चुका है और जिनका भी सोशलॉजी का पेपर था 16 और 17 में, मुझे लगता है सभी स्टूडेंट्स का अच्छा गया होगा पेपर। आज का पेपर तो डेफिनेटली सभी का अच्छा गया होगा क्योंकि आपको उसमें बुक्स में भी बहुत अच्छे से समझाया गया था। फिर उसके बाद आपका जो है PREVIOUS QUESTION PAPER भी मैंने अपलोड किए थे और एज इट वहाँ पर क्वेश्चंस थे। तो सभी ने अगर अच्छे से तैयारी की होगी तो पेपर डेफिनेटली अच्छा गया होगा। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कमेंट करके कि पेपर कैसा गया है। और साथ में लाइक कल आपके 34 ही हो पाए थे, हमने कहा था कि 40 का हम टारगेट रखते हैं, तो आज की वीडियो पे 40 लाइक ज़रूर आ जाने चाहिए और शेयर करिए सभी स्टूडेंट्स के लिए। लेकिन उससे पहले आपको बता देते हैं कि आपको बहुत टाइम से इंतज़ार था कि BAEL की जो है वीडियो डाली जाए। आपकी 101 की भी अपलोड करेंगे, 201 की भी अपलोड करेंगे और 301 हम लेकर आए गए हैं क्योंकि आपका 301 का फर्स्ट शिफ्ट में पेपर होता है, 201 का भी पेपर ख़त्म हो चुका होगा, तो अभी थोड़ी देर में अपलोड कर देंगे। उसके बाद 101 की बुक हम नहीं लेकर आए हैं। अगर आपके पास बुक नहीं है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, आपको टेलीग्राम चैनल पर इसकी बुक भी मिल जाएगी क्योंकि हम PREVIOUS QUESTION PAPER ही अपलोड कर पाएँगे आपके लिए। अगर बुक का भी आपके पास, वैसे तो बुक अब सभी की आ गई हैं, अगर नहीं भी आई हैं तो आप टेलीग्राम चैनल से बुक भी ले सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं वीडियो आपकी। और शुरू करने से पहले वही, अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन हिट नहीं किया तो कर दीजिए क्योंकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको तभी मिल पाएँगे। और इसके बाद आपका ये 19 और 20 में है, इसके बाद 22 और 23 में आपका पेपर एजुकेशन का है। तो एजुकेशन की भी बहुत अच्छे से तैयारी कराई जाएगी। जिन स्टूडेंट्स के पास एजुकेशन है तो वो चिंता ना करें। 20 और 21 में आपकी बहुत बढ़िया, 20 से ही आपकी तैयारी शुरू कर देंगे। 20 में आपका 101, 102 ऐसे करके सारे पेपर अपलोड कर देंगे। फिर सेकंड पेपर आपका 21 में हम तैयार कर देंगे, PREVIOUS QUESTION PAPER भी साथ में। चलिए जो इंग्लिश के स्टूडेंट हैं वो देख लीजिए, आपके पेपर का नाम है DRAMA, सभी को पता है। और ये जो पेपर हम लेकर आए हैं 2018 का पेपर है। चलिए देख लेते हैं इसमें आपके किस प्रकार से क्वेश्चंस बने थे। पैटर्न आपको पता ही है, नंबर आपके 80 नंबर का ही आ रहा है, लेकिन समय आपका 2 घंटे है। हमें मालूम है कि टाइमिंग बहुत कम है और क्वेश्चंस जो हैं काफ़ी लेंदी, तो भाई 20 नंबर यहाँ पर 90 नंबर का आ रहा है, वहाँ पर आपका 20 नंबर का आता है क्वेश्चंस, तो काफ़ी लिखना पड़ता है, कम से कम पाँच से छः के पेज बीच तो आपको लिखने ही होंगे। पाँच से एक पेज का मतलब आप क्या समझते हैं? एक पेज का मतलब इधर से और इधर से समझते हैं या सिर्फ ये केवल एक पेज समझते हैं? इधर से इधर से ही ये एक इधर से एक होता है, इधर से दो होते हैं। जब आप वन साइड बनाते हैं कोई फाइल तो वहाँ भी तो आप ऐसे ही पेज काउंट करते हैं। वन साइड पेज में भी एक पेज ही तो काउंट करते हैं उसको। तो ये एक ही पेज एक तरफ से काउंट होता है, दूसरा तरफ से जब आपने लिख दिया तो वो दो पेज में काउंट होता है। तो इस प्रकार से अगर आपने, क्योंकि आपने जो बुक है, बुकलेट है, आपने वो देखी होगी जिस पर आप एग्ज़ाम देते हैं, एग्ज़ाम शीट जो है आपकी, वहाँ पर आपने देखा होगा ट्वेंटी थ्री पेज की, सॉरी ट्वेंटी सिक्स पेज की आ रही है। उसमें ऊपर ही लिखे रहते हैं कि लॉन्ग क्वेश्चन इतने में वन से लेकर वहाँ पर जो आपके लॉन्ग क्वेश्चन दे रखे हैं फाइव तक दे रखे हैं। उसके बाद आपके जो क्वेश्चंस दे रखे हैं सिक्स से लेकर एट तक आपके क्वेश्चंस दे रखे हैं लॉन्ग के लिए। तो लॉन्ग का मतलब दो चार छः आठ, यानी कि चार क्वेश्चन आप करेंगे उसमें। सॉरी यहाँ पर आठ नहीं है, शायद थर्टीन है। तो इस प्रकार से आपके दो दो पेज के निकलेंगे, तो यहाँ पर ये निकलेंगे आपके फोर्टीन पेज तक, वैसे उन्होंने थर्टीन तक दे रखा है। तो इसका मतलब आपको कितने पेज फिल करने हैं, आपको एक दो तीन ऐसे तीन पेज फिल करने हैं, फिर एक दो तीन, फिर आपको तीन पेज फिल करने हैं। इस प्रकार से आपको ये पेपर अप्लाई करने हैं अपने पेपर में। अब देख लेते हैं आपके क्वेश्चंस DRAMA में किस प्रकार से बने हैं। मैं धीरे धीरे स्क्रॉल करती जाऊंगी, आप अपने क्वेश्चंस जो हैं देखते चले जाना, क्योंकि मैंने बुक नहीं देखी इसकी तो मुझे आइडिया नहीं है कि किस प्रकार के आपके क्वेश्चंस बन रहे हैं। आपने बुक देखी, आपने पढ़ी भी होगी, तो आप इन क्वेश्चंस को गो थ्रू करते चले जाइए। मैं धीरे धीरे स्क्रॉल करती जाऊंगी। दो पेपर मैं आपके लेकर आई हूँ, एटीन का और साथ में नाइनटीन का। तो एटीन वाला, एटीन वाला ये पेपर है। लॉन्ग क्वेश्चन में ये इस तरह के क्वेश्चन है, पहला, दूसरा, फिर उसके बाद तीसरा आपका discuss the influence of the west on modern Indian drama. इस प्रकार से ये आपके क्वेश्चन है। फिर आ चुके हैं लॉन्ग क्वेश्चन में, यहाँ पर सिर्फ चार क्वेश्चन हैं, वहाँ आपको चॉइस मिलेगी, ठीक है। यहाँ पर अब आ चुके हैं हम शॉर्ट क्वेश्चन में, write a note of the universities whites, ठीक है। इस प्रकार से ये सारे आप देख लीजिए question, analyse the character of Banquo. फिर यहाँ पर ये शॉर्ट क्वेश्चन आप देख लीजिए अच्छे से, स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इनको पढ़ लीजिए यहीं का यहीं। फिर इसके बाद चलिए आपको हम ना, क्योंकि नीचे वाला जो है सी सेक्शन, यहाँ पर तो एमसीक्यू बेस है, तो एमसीक्यू बेस तो आ ही नहीं रहा है पेपर, तो यहाँ पर ये आपके क्वेश्चन हो चुके हैं। अब चलते हैं आपके नाइनटीन वाले पेपर पर, ये था आपका एटीन का। चलिए अब आप देख लीजिए, वही आपका BAEL 301, बुक का नाम drama, bachelor of arts third year और 2019 का ये पेपर।
एटीन नंबर का वही जो आपको पैटर्न अभी समझाया था, यहाँ पर आप देख लीजिए वही नाइनटीन नंबर का यहाँ पर क्वेश्चन है, लेकिन आपका ट्वेंटी नंबर के दो आएँगे। वही चार क्वेश्चन इस वाले पार्ट में आपका देख लीजिए। यहाँ पर discuss the influence of traditional themes and forms the modern Indian theatre, वहाँ भी आपका ये क्वेश्चंस बन रहा है। तो इस वाले क्वेश्चंस को अच्छे से कर लीजिए। मैं अभी पढ़ रही थी तो ये वाला क्वेश्चन मुझे बहुत ही इम्पोर्टेंट लगा, इसको आप कर लीजिए, ठीक है। अब आगे चलते हैं। कुछ आइडिया मुझे इसमें नहीं है कि बस मैं पेपर आपके लिए लेकर आ गई हूँ, क्योंकि इसलिए मैं आप लोगों को मना कर रही थी कि मुझे बुक पढ़नी पड़ेगी पहले, फिर उसके बाद आपके पेपर देखने पड़ेंगे। बुक जो हमने आपको चार पांच पेपर बताए हैं वो हमारा सब पढ़ा हुआ रहता है, तो वो हमें बताने में कोई दिक्कत नहीं आती है। तो पेपर मैं इसलिए ले आई हूँ कि थोड़ा सा आपको पता चल जाएगा कि आपके क्वेश्चंस किस प्रकार से बनेंगे। पहला क्वेश्चन है write a brief note of different types of stage use the theatre. Theatre से थिएटर वाला ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि थिएटर का क्वेश्चन देखिए आपका अठारह में भी बना है और थिएटर वाले में से क्वेश्चन आपका नाइनटीन में भी बना है, ठीक है। यहाँ पर आप देख लग देख लीजिए, examine relationship between the Tughlaq and his, इसको आप देख लीजिए। चलिए इस प्रकार से आपके ये क्वेश्चंस थे। बाकी ये सी सेक्शन है, सी सेक्शन में मैंने अब आपको बताया कि यहाँ पर तो एमसीक्यू बेस आता है, तो इस तरह के क्वेश्चन तो आपके एग्जाम में बनते ही नहीं हैं। ये आपका 18 और 19 का पेपर था। अगर आपको और भी पेपर की रिक्वायर है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। 18 19 का मैं दे चुकी हूँ। और ये पेपर आपको पता है कि जैसे ये 19 है, 19 में दो बार पेपर होते हैं, समर और विंटर। तो ये वाला आपका पेपर जो है समर का है। ऐसे ही जो मैं 18 वाला पेपर लेकर आई थी वो आपका पेपर विंटर का था, ठीक है। तो अगर आपको समर विंटर दोनों का एक साथ पेपर चाहिए तो कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं और भी पेपर ऐसे ही आपके लिए लेकर आ जाऊंगी और आप उनको देख लीजिएगा कि किस प्रकार से क्वेश्चन बन रहे हैं। तो बस इतना ही कर सकती हूँ आपके लिए इतने शॉर्ट टाइम में। तो बने रहिए हिंदी मिरर के साथ, कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी सेंड करते रहिए। अच्छा लग रहा है आप लोगों का साथ है, जब तक एग्ज़ाम है तब तक तो साथ रहेगा ही। उसके बाद भी अगर आपको मैं कई बार बता चुकी हूँ, आप किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं या फिर आगे आप एमए करेंगे तो बने रहना है आपको, जिस सब्जेक्ट से भी करेंगे। इंग्लिश को छोड़कर आप जो भी सब्जेक्ट करेंगे उस सब्जेक्ट से आपकी तैयारी ज़रूर कराई जाएगी। बने रहिए हिंदी मिरर के साथ, अपना प्यार और साथ बना के रखिए, क्योंकि हमारा जो चैनल है हिंदी सब्जेक्ट से रिलेटेड है सारा। वैसे और भी सब्जेक्ट पैटर्न जो होता है वो इंग्लिश में भी करने का होता है, लेकिन हम हिंदी जो स्टूडेंट होते हैं उनको ही तैयारी कराते हैं। जैसे आपका सोशोलॉजी है, अगर आप हिंदी में अटैम्प्ट कर रहे हैं तो हिंदी में ही आपको तैयारी कराई जाती है। तो बने रहिए हिंदी मिरर के साथ। और चैनल का नाम भी इसलिए हमने हिंदी मिरर ही रखा हुआ है क्योंकि हिंदी वाले जो बच्चे बहुत परेशान रहते थे तो उनकी तैयारी के लिए इस चैनल को हमने बनाया था। बहुत से आजकल जितने भी चैनल हैं सब चैनल पर ज़्यादातर इंग्लिश में तैयारी कराई जाती है, तो उसे बच्चों को दिक्कत होती थी। तो बने रहिए आप अपनी अच्छी तैयारी के लिए और कमेंट बॉक्स में क्वेरीज सेंड करते रहिए।